नमस्कार दोस्तों, मैं प्रिया सैनी आप सभी का अपने चैनल जर्नी ऑफ एम में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? मुझे उम्मीद है आप सभी बहुत अच्छे होंगे, सुरक्षित होंगे। दोस्तों, जो मैं आज का टॉपिक लाई हूँ वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। इस पर हाल ही में एक ऐसे कंपटीशन होने जा रहा है जो कि नेशनल नेशनल लेवल पर है, तो आप भी इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो जो इसका टॉपिक मिला हुआ है वो है आत्मनिर्भर भारत के लिए विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी का लाभ। तो इस पर ये इसका टॉपिक है, इस पर ऐसे कंपटीशन होने जा रहा है। इसी के ऊपर मैंने ऐसे लिखा है। मुझे उम्मीद है आप सबको ऐसे पसंद आएगा और आपका ऐसे लिखने में ज़्यादा से ज़्यादा हेल्पफुल होगा। आप इससे हिंट ले सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको किसी और टॉपिक पर ऐसे चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कमेंट कर कर बता सकते हैं। यदि वो इम्पोर्टेंट टॉपिक होगा तो मैं उस पर आपको जल्दी ही ऐसे प्रोवाइड करा दूंगी। बस मेरी आपसे यही रिक्वेस्ट है कि आप मेरा यही सपोर्ट करें, ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। तो चलिए देखते हैं ऐसे क्या है। देखिए, ऐसे लिखने से पहले हम एक कोटेशन लिखते हैं। कोटेशन से क्या होता है, जो हम स्टार्टिंग करते हैं अपनी कोटेशन से किसी भी ऐसे की, तो वो बहुत अट्रैक्टिव लगता है। माना विज्ञान में हमने किया है विशेष, फिर भी अभी बहुत कुछ करना है अवशेष। ज्ञान और प्रौद्योगिकी से भरा है अपना देश, आत्मनिर्भर भारत हो हमारा परिवेश, आत्मनिर्भर भारत हो हमारा परिवेश। अब देखिए, सड़क पर चलती साइकिल हो या दूर गगन को भेदता हुआ हवाई जहाज, आग की रोशनी हो या फिर घर घर उजाला करते हुए बल्ब, वहीं कलम से लेकर फाउंटेन पेन तक का सफ़र, यह सभी विज्ञान के आविष्कार हैं। मानव जीवन को सुखद व सुगम बनाने में विज्ञान का बहुत बड़ा हाथ है। अगर देखा जाए तो मनुष्य को विज्ञान ने इस कदर घेर लिया है जिस तरह एक मछली चारों ओर पानी से घिरी रहती है और यदि वह पानी से निकलती है तो उसकी मृत्यु हो जाती है। कुछ ऐसा ही हाल आज मानव का है। अगर देखा जाए तो यातायात हो या बीमारी, संचार हो या जीवन समस्या, सभी का हल विज्ञान के पास ही है। अब देखिए, आप मछली वाला एग्जाम्पल से क्या समझते हैं। जैसे आ, मछली होती है वो पानी से घिरी रहती है, अगर उसे हम पानी से निकाल दें तो क्या होता है, उसकी मृत्यु हो जाती है, वो मर जाती है। ऐसा ही हाल हमारा है। हम हर तरह पूरी तरह से किस पे डिपेंड है, हमारे जो ऐशो आराम की चीज़ें हैं, लग्जरियस जो हमारी चीज़ें हैं उनके ऊपर डिपेंड है। यदि इन सामानों का अभाव हो जाए तो क्या हो जाता है कि लाइफ बहुत मुश्किल हो जाती है। तो इसी तरह मैंने ये एग्जाम्पल यहाँ पर रखा है।
अब देखिए, वर्तमान समय में हर देश विज्ञान के मदद से खुद को सर्वोपरि बनाने का प्रयास कर रहा है, ठीक है, या करता जा रहा है। भारत एक ऐसा देश जिसे आविष्कारों की जननी कहा जाता है, जहां समय-समय पर विभिन्न आविष्कार हुए हैं। वर्तमान समय में भारत सभी देशों में अपने आविष्कार के माध्यम से कोहिनूर की भांति चमकता हुआ नजर आता है या प्रतीत होता है। कोहिनूर क्यों लिखा है? कोहिनूर हीरा सबसे ज़्यादा चमकता है, तो उसकी तुलना मैंने अपने भारत से की है। महात्मा गांधी जी से लेकर वर्तमान प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी भी यह जी का भी यह स्वप्न है कि भारत आत्मनिर्भरता की पटल पर खड़ा हो, वहाँ किसी भी सामान के लिए किसी अन्य देश पर निर्भर ना रहना पड़े, जिसे किसी भी सामान के लिए हमें किसी देश पर निर्भर न रहना पड़े। हाँ, शुरू से यही सपना था। गांधी जी थे, वो क्या थे? स्वदेशी अपनाओ, स्वदेशी अपनाओ, ठीक है, उनका भी यही सपना था। आज हमारे प्रधानमंत्री जी हैं, आ, उनका क्या है? वो आत्मनिर्भरता, जिसका अगर दूसरा अर्थ देखा जाए तो स्वदेशी ही है। इस स्वप्न को पूरा करने के लिए विज्ञान व प्रौद्योगिकी का बहुत बड़ा हाथ है। विज्ञान व प्रौद्योगिकी का मार्ग अपनाकर हम भारत को आत्मनिर्भर बना सकते हैं। इसके लिए हर क्षेत्र में भारत को सर्वोपरि बनाना होगा, जिसके लिए कुछ महत्वपूर्ण क्षेत्र हैं जो कि भारत को आत्मनिर्भरता के पथ पर खड़ा रख सकते हैं या उन्हें आत्मनिर्भर बना सकते हैं। वर्तमान समय में आत्मनिर्भर भारत के लिए आवश्यक है आत्मविश्वास का होना। सबसे पहली चीज़ क्या है? आपके अंदर आत्मविश्वास होना चाहिए अपने देश के प्रति व यहाँ उत्पादित हर वस्तु के आविष्कार में एक गुणवत्ता व विश्वास होना नितांत आवश्यक है। जब तक आप आप विदेशी सामानों का खुद बहिष्कार करेंगे, अपनी जो लोकल चीज़ें हैं, अपना जो हमारे देश में उत्पादित हो रही हैं, मेक इन इंडिया है, अगर आप उनकी ही मांग करेंगे तो मैं नहीं समझती कि विदेशी जो माल है वो हमारे भारत में आ सकेगा। यदि हम देखें तो हाल ही में कोरोना नामक महामारी ने हमें पूरी तरह से घेर लिया है, जिसमें उसकी जांच के लिए ट्रैकिंग टेस्टिंग किट का इस्तेमाल किया जाता था, जिसका हमने शुरुआत में आयात किया, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा हमने बाहर से आयात किया, लेकिन अब अपनी तकनीकी से हम 30 लाख किट प्रति माह बना रहे हैं। साथ ही 100% स्वदेशी किट बनाने का भी दावा है। आज संपूर्ण दुनिया भारत को मैन्युफैक्चरिंग हब के रूप में देख रही है कि अगर कुछ मिलेगा तो भारत से ही मिलेगा।
दूसरी ओर भारत सरकार कई स्टार्टअप मल्टीनेशनल कंपनियों के साथ मिलकर गुणवत्तापूर्ण उत्पाद कर बना रही है या कर रही है, जिसे राज्य, केंद्र व सरकारी दुकानों द्वारा बेचा जाएगा। ऐसे ही कई आविष्कारों द्वारा भारत को हम पूर्णतः आत्मनिर्भर बना सकते हैं। आत्मनिर्भरता हमेशा पाँच स्तंभों पर आधारित होती है। अगर आपने हमारे जो प्रधानमंत्री हैं उनका भाषण सुना होगा तो उन्होंने अपने भाषण में इन पाँच स्तंभों का नाम लिया है, तो आप उसे भी अपने एसे में जोड़ सकते हैं। इससे क्या होगा, आपका पता चलता है कि हाँ, कि बच्चे को कितना नॉलेज है, कि वो कितना जानता है। ठीक है, तो वो पाँच स्तंभ कौन से कौन से थे, वो फाइव पिलर्स कौन से थे? अर्थव्यवस्था, बुनियादी ढांचा, प्रणाली, जीवांत लोकतंत्र और मांग। अतः भारत को आत्मनिर्भर बनाने के लिए समाज में डिजिटल तकनीकी का उपयोग करना होगा या उपयोगी करना आवश्यक होगा। अतः अंत में हम कह सकते हैं कि यदि भारत को विश्व पटल पर चमकाना है तो आवश्यक है कि वह अपनी तकनीकी योग्यता आविष्कार के बल पर आत्मनिर्भर बने। यह उस पेड़ की भांति अडिग रहे जिसे अपनी मजबूती, आत्मनिर्भरता पर पूर्ण विश्वास होता है। अर्थात इस जो लाइन है, ये जो मैंने लास्ट में बोली है, इसका सिर्फ यही अर्थ है कि वो इतना आगे बढ़े कि उसे किसी के ऊपर निर्भर रहना ना पड़े। वो उस पेड़ की भांति बने जिसके ऊपर पूरी बेल, कोई अगर बेल होती है, आपने बेल देखी होगी, तो वो एक पेड़ के चारों ओर मतलब चलती हुई चली जाती है। तो भारत के चारों ओर देश चलें, भारत किसी के ओर ना चले। ठीक है, तो आप ये बेल वाला एग्जाम्पल भी लिख सकते हैं, तो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। लास्ट में बच्चों जो आप एंडिंग करेंगे वो एक कोटेशन के माध्यम से कर सकते हैं। कोटेशन देखिए क्या है, आत्मा से बना जो आत्मनिर्भर शब्द है। सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि ये कोटेशन मैंने खुद बनाई है। अगर आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। आत्म आत्मा से बना जो आत्मनिर्भर शब्द है, किसी और भरोसे नहीं, यह तो बहता गंगा जल है। कि ये भारत जो है वो किसी के भरोसे नहीं है, जैसे कि गंगा जल किसी के क्या होता है, निरंतर बहता रहता है, ठीक है, जिसकी कोई सीमा ही नहीं है, तो उसी तरह भारत है, ये भी विश्व की ऊंचाइयों को छूता रहेगा। तो इसी को देखते हुए मैंने ये कोटेशन लिखी थी। दोस्तों, आपको किसी भी टॉपिक पर ऐसे चाहिए तो आप मुझे बता सकते हैं। साथ ही आप बस मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं ऐसे ही अच्छे अच्छे ऐसे आपको समय पर प्रोवाइड कराती रहूँगी, जो कि आपके एग्ज़ाम के लिए भी बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाले हैं। साथ ही बेल आइकन भी प्रेस करें और आपको जो ये ऐसे है, अगर इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमें टेलीग्राम पर ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम पर आपको सभी जो ऐसे मेरे चैनल पर अपलोड हैं उसकी पीडीएफ मिल जाएगी। मिलते हैं नए ऐसे के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच.